इकाई एक यातायात चित्रपाट विद्यार्थी मित्रो आपने बगीचे को देखा होगा आज हम फिर से बगीचे की सेर करने के लिए जाएंगे अरे आप मुझे भेचानते हैं कि नहीं? मैं गोरेया हूँ आप मुझे चकली के नाम से पैचानते हैं लेकिन अब मुझे गोरेया करकर बुलाना चलो तो हम इस बगीचे में कौन-कौन से फूल है और फूल नहीं है यहां देखते हैं अरे अरे देखो देखो यहां बाग तो फूलों से भरा पड़ा है लगता है वसंत रुतू इस बाग में आबसी है देखो दोस्तो इस फूल को तो आप पैचानते ही हो ना? यहां है गुलाब गुलाब कितना सुन्दर है आपको पसंद है ना? इस पौधे पर कांटों के बीच देखो तो कितने गुलाब के लिए है गुलाब के पास ही छोटे-छोटे सदाफुली को देखिए सदाफुली हर रुतू में खिलते है इसलिए गुजरात में तो इसे लोग बार मासी कहते है वे गुलाबी सफेद रंग में होते है दोस्तों सदाफुली के पास ही उसे खेलते और बाचिद करते हो ऐसे सूर्य मुखी को देखो सूर्य मुखी के फूल सूर्योदै से सूर्यास्त तक सूरज के सामने रहकर जुकते ही रहते है आपके घर के आंगन में सूर्य मुखी जरूर होगाना यहां देखो सूर्य मुखी से ही जैसे रंग छीन के अपना रंग बनाया ना हो यहां है गेंदा गेंदा अधिकतर मौनसुन के रुतु में होते है इस बगीचे में चमपा का पेड देखो चमपा का पेड इतना बड़ा है जैसे फूलों का वो राजाना हो देखो देखो पेड पर कितने चमपा के फूल लगे हुए है इसके पास ही गुड़हल का पौदा है कितने सुन्दर के लिए है दोस्तो इस बगीचे में एक और कोने में मेरा दोस्त बेला का पौदा है मैं आपको बेला के छोटे छोटे फूल दिखाती हूँ देखो यहां है बेला अरे इसके खुशबूतो लीजिए दोस्तो इस बगीचे में अभी और भी फूलों के पौदे लगाने बाकी है आप बताईए कौन-कौन से फूल इस चित्र में नहीं है एक काम कीजिए आप अपने वर्क बुक में इसके यादे कीजिए और मैं अपने घर जाकर आती हूँ कैसे हो विद्यार्थी मित्रो मेरे साथ बगीचे की सेर कैसी लगी अरे हाँ मैंने तो इस बगीचे में और भी फूलों के पौदे लगाने की बात कही थी क्या आपने नए नाम ढूंडे की नहीं अच्छा, आज मैं आपको यादा याद के साधनों का परिचय कर आऊंगी देखो, रास्ते पर सबसे आगे रिक्षा जा रही है उसके पीचे बज जा रही है मित्रो रिक्षा के तीन पहिये होते है ये तो आपको पता ही होगा क्या आप बस के पहिये की संख्या जानते हो गर जाते वक्त ध्यान से गीन लेना देखो देखो बस के बिलकुल पीछे कार आ रही है और इसके पास ही स्कूटर और साइकल जा रहे है दूर देखिए एक ट्रक मल समन भरके चला आ रहा है आगे तो देखिए पट्री पर एक ट्रेन चुक चुक करके आ रही है अरे जल्दी जल्दी देखो उचे आकाश में एक विमान यहां से गुजर रहा है दोस्तो यातायात के रोड पर और हवा में उडने वाले विमान को देखते देखते अब तो हम समुद्र किनारे पहुँच गए समुद्र में क्या-क्या तेरता दिखाई दे रहा है अरे मेरे आँके तो बहुत छोटी है आप भी देखिए देखो एक छोटी सी नौका तेर रही है पास ही में एक जहाज तेर रहा है दोस्तो आज मैंने आपको यातायात के कई साधनों का परिचय करवाया है अभी और भी साधन आपने देखे हूंगे चो मैं आपको नहीं दिखा पाई हूँ आप अपनी वरक्षिट में ऐसे साधनों की यादी बनाईए अगली बार मैं आपको उसे भी दिख लाओंगी विद्यार्थी मित्रो देखिए यहां रेल का टिकट है रेल का टिकट बस की तरह हमें रेल में नहीं मिलता रेल का टिकट रेल्वे स्टेशन से लेना पड़ता है देखिए, रेल्वे का टिकट कहां से कहां तक का है? आपको देख के बताना है अब इस टिकट का किराया यहां दर्शाया गया है आप बताईए, टिकट में कितना किराया लिखा है? रेल टिकट में यहां पर इस टिकट का दिनांक दर्शाया गया है कौन सी तारिक का यह टिकट है? पढ़ कर बताईए विद्यार्थी मित्रो, देखिए, यह बस का टिकट है बस कंडक्टर हमें बस का टिकट देता है टिकट देखिए, यह टिकट कहां से कहां तक का है? आपको देख के बताना है टिकट में प्रस्थान से अंत तक का अंतर कितना यह भी दर्शाया जाता है? आपको देख के बताना है बस टिकट में कितना किराया दर्शाया है यह देखिए आपको देख के बताना है रामु नाम का एक चरवाहा राम नगर नाम के गाउं में रहता था वह रोज सुभा अपनी बेड़ बकरियां लेकर गाउं के बाहर जंगल में चराने जाता था हर रोज की तरह रामु अपनी बेड़ बकरियों को लेकर जंगल में गया दोपार के वक्त वह अकेला था जंगल सुमसाम हो गया था उसने बैठे बैठे सोचा आज गाउवालों का मजाक उड़ाया जाए। उसने खड़े होकर चिलाना शुरू किया। बागाया बागाया बचाओ बचाओ रामु के चिलाने की आवास से गाउव के लोग जंगल में आ गए। उनके हाथ में हतियार थे। उन्होंने रामु को पूछा कि तो चिला रहा था कि बाग आया बाग आया बाग कहां पर है। रामु जोड जोड से हसने लगा, उसने कहा अरे मैं तो मजाग कर रहा था, यहां तो कोई बाग भाग नहीं आया है, मैं तो सिर्फ आपको उल्लू बनाना चाहता था। गाओ के लोगों ने रामु को काफी खरी खोटी सुनाई, गुस्से होकर वे वापस चले गए। उसे दिन शाम का वक्त था, रामु की बेड बकरियां चारा चर रही थी। उसी वक्त एक भयानक बाग वहां कूत पड़ा, उसने बेड बकरियों पर हमला कर दिया, रामु तो घबरा कर पेड पर चड़ गया। गाओं वालों ने उसकी चिलाने की आवास सुनी होगी, लेकिन एक भी आदमी उसकी मदद के लिए नहीं आया, बाग सभी भेड बकरियों को खा कर चला गया।